हेलो दोस्तों, welcome है आप सभी का हमारे Mantu Study Centre में। आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं Reasoning का मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल जो कि सभी आगामी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे फर्स्ट सवाल है, जिस प्रकार एम ओ क्यू एस का संबंध ए सी ई जी का जी से है, तो उसी प्रकार P R V T P R T V का संबंध किससे होगा? यही तो पूछ रहा है सवाल। यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह दिया गया, यहाँ पे कौन सा संख्या भरा जाएगा, कौन सा लेटर, ठीक है। तो आप लोग बनाने की कोशिश करिएगा वीडियो को रोककर। चलिए जी मैं बनाता हूँ। इनको पहले जो भी लेटर है इनको संख्या में लिख लीजिए। एम आता है कितना? एम आता है आपका तेरह बार में। ओ आता है कितना बार में? ओ आता है पंद्रह बार में। क्यू आता है आपका सत्रह बार में और एस आता है आपका उन्नीस बार में, ठीक है। तो इसको कैसे किया गया है, इस इधर लिखिए तो नीचे में, तो सबसे ए है तो ए कितना बार में आता है? तो एक बार में। सी आता है तीन बार में, ई आता है पांच बार में और जी आता है आपका सात बार में। क्या किया गया है बताइए तो। अच्छा तो दोस्तों इसमें पता है दिमाग को लगाया है, सत्रह दो पंद्रह, पंद्रह दो अथी तेरह दो पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह, सत्रह दो उन्नीस। उसी प्रकार इसमें भी किया है। देखिए बढ़ते क्रम में दिया है, एक में दो जोड़े तो तीन, तीन दो पाँच, पाँच दो सात, ठीक है। मतलब दो दो का प्लस है, कुछ भी नहीं किया है, बहुत ही आसान है। उसी तरीका इसमें भी लगाइए। पी आता है आपका सोलह बार में, आर आता है अठारह बार में, टी आता है दोस्तों बीस बार में और भी बाईस बार में आता है। अब क्या करना है, उसी तरीका देखिए तो सोलह दो अठारह, अठारह दो बीस, बीस दो बाईस। तो ऑप्शन नंबर पहला को ले लेते हैं, देखते हैं, चेक करते हैं इसी तरह है या नहीं। चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा देखना है आप लोग को। चलिए मैं फर्स्ट ऑप्शन को ऑप्शन को चेक करता हूँ। तो ओ दोस्तों कितना बार में आता है? तो ओ आता है पंद्रह बार में, क्यू आता है आपका सत्रह बार में, एस एस आता है उन्नीस बार में, यू आता है इक्कीस बार में। तो हो गया। क्या किया गया है, दो दो में दो दो मतलब बढ़ते क्रम है, ठीक है। तो यहाँ में पंद्रह पंद्रह दो सत्रह, सत्रह दो उन्नीस, उन्नीस दो इक्कीस, ये तो सही है। तो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों आपका सही हो जाएगा, बाकी सब गलत हो जाएंगे, कुछ कम या बेसी हो जाएगा, ठीक है, गलत हो जाएगा, बाकी दो दो मतलब प्लस किया गया है। तो ऐसे करके ये सवाल सोल्व होगा, ठीक है। और कभी कभी तो पता है, अब कभी कभी ऐसा हो जाता है कि ऐसे अंतर करके बनाया जाता है, ठीक है, ऐसे करके जोड़ा जाता है, ऐसे ऐसे करके, ठीक है, ऐसे ऐसे बनाया जाता है कभी कभी, लेकिन कभी कभी ऐसा हो भी बन, बनता है, ठीक है, ऐसे भी सवाल बनते हैं।
चलिए मैं बढ़ता हूँ अगले सवाल की ओर। ये रहा, बढ़िया है सवाल, मोस्ट इंपोर्टेंट है, बनाइएगा। जिस प्रकार 36 का संबंध 144 से है तो उसी प्रकार 49 का संबंध किससे होगा? यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिया गया है, यहाँ पे कौन सा संख्या भरा जाएगा। 36 को क्या करे कि आएगा 144। 36 को अगर अपना से किसी अन्य संख्या से 4 से मान लीजिए कि गुना करते हैं तो कितना हो जाएगा, छः चौको चौबीस के चार हासिल दो, चार तिहाई बारह, बारह दो कितना होता है चौदह, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस तो आ गया। ठीक है जी, उसी तरीका इसमें भी लगाते हैं, आ जाएगा का। ये तो बहुत आसान है, बहुत ही आसान है दोस्तों, कुछ भी नहीं करना था इसमें। ऐसा अगर एग्जाम में आ जाए तो रट मना कर लीजिएगा। तो उनचास को उसी प्रकार किया गया है, उनचास गुना चार कितना हो जाएगा, तो नौ चौके छत्तीस के छः हासिल तीन, चार चौके सोलह, और सोलह तीन कितना होता है उन्नीस, एक सौ छियानवे। ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, चौथा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी चौथा, एक सौ छियानवे। बहुत ही आसान था। अच्छा धीरे धीरे लेवल बढ़ते जाएगा तब आप लोग कहिएगा कि हाँ शुरुआत में मैंने क्वेश्चन नॉर्मल लिया था, लास्ट में हार्ड हार्ड मिलेगा, इसके बाद देखिएगा कितना हार्ड मिलेगा से। इसको बनाइए तो जिस प्रकार तैरना का संबंध नदी से है तो उसी प्रकार चढ़ना का संबंध किससे होगा? ये तो कोई भी बता देगा। तैरना का संबंध नदी से, तो नदी में हम लोग क्या करते हैं, तैरते हैं, तो उसी प्रकार इसमें से कौन सा ऑप्शन ले ले। देखिए समुद्र में हम लोग चढ़ते हैं का, समुद्र में हम लोग चढ़ते नहीं है, तैरते हैं, तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। दूसरा देखिए चढ़ना, तो चढ़ते हम लोग क्या मतलब सड़क पर हैं, सड़क पर तो रेंगते हैं भाई चढ़कर, ठीक है। तालाब में तो हम लोग तैरते हैं, ये भी गलत होगा, सड़क भी ये भी गलत हो जाएगा, कितना का कंफ्यूज तो दूसरा में भी होगा, लेकिन इसका राइट आंसर हो जाएगा चौथा, पर्वत। यहाँ पर क्या भरा जाएगा, पर्वत। पर्वत पर्वत पर हम लोग क्या करते हैं, चढ़ते हैं, चढ़ते हैं ना, तो इसका राइट आंसर चौथा हो जाएगा। अब आइए इसको बनाइए तो तनी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, कथन निष्कर्ष से संबंधित है। क्या बोल रहा है देखिए, कुछ पत्ता गोभी चट्टाने हैं, कुछ पत्ता गोभी इसमें से क्या है, चट्टाने हैं, ये होगा च से चट्टान, ठीक है। कुछ हो गया ना, कुछ काट रहा है, हो गया इतना। आप लोग वीडियो को रोककर बनाने की कोशिश करिएगा, ठीक है, तभी आप लोग कर पाइएगा।
फिर आगे क्या बोल रहा है कि सभी चट्टाने पहिए हैं, सभी जितना चट्टाने हैं ना, सभी चट्टाने, सभी चट्टाने, सभी चट्टाने बोल रहा है कि पहिए हैं, पहिए, इसको लिख लेते हैं, प दो हो जाएगा, पहिए ही हो गया, और हो गया पत्ता गोभी, ता लगा देते हैं पत्ता गोभी, ठीक है। कोई पहिया कैंची नहीं है, कोई पहिया जो है ना, कोई पहिया कैंची नहीं है, ठीक है, कैंची से इसका लड़ाई हो गया, ठीक है भाई, इससे दूर रहेगा। निष्कर्ष पर आइए, सभी पत्ता गोभी पहिए हैं, सभी पत्ता गोभी जितना है सब पत्ता गोभी, सभी पत्ता गोभी पहिए हैं, सभी पत्ता, सभी पत्ता गोभी पहिए हैं, नहीं भाई ये तो कुछ काट रहा है, तो ये तो पहला बात गलत है भैया। दूसरा बात क्या बोल रहा है कि कुछ चट्टाने पहिए हैं, कुछ चट्टाने कहने गया, कुछ चट्टाने पहिए हैं, यस कुछ चट्टाने तो पहिए हैं, ये तो बात सही है, एकरे घरवा में ना है तो कुछ होगा ना। फिर तीसरा क्या बोल रहा है निष्कर्ष कि कुछ पहिए कैंची नहीं है, कुछ पहिए कहने गया पहिए, कुछ पहिए कैंची नहीं है, ये तो बात सही है, है ये नहीं है बिल्कुल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, दूसरा और तीसरा किसमें दिया गया है, पहला ऑप्शन में, ए ऑप्शन, इसका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। अगला देखिएगा, ये बनाने की कोशिश करिएगा, वेरी वेरी दोस्तों हम क्या बताएं इसको भी भी आई है समझिए कि आप लोग लिख लीजिएगा, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि मैंने ये पांचवा सवाल मैं सही बोल रहा हूँ या गलत, इसको नोटबुक में आप लोग लिख लीजिएगा। ये सवाल जो है GD के एग्जाम में पूछा गया था, मैंने भी दिया था एग्जाम, तो ये पूछा था, मुझसे नहीं हुआ था, बहुत ही वीवीआई है समझिए कि। तो देखिए मैं बनाता हूँ, क्या बोल रहा है, रुकिएगा थोड़ा। सवाल क्या बोल रहा है दोस्तों कि ए एट द रेट बी का अर्थ है कि ए बी का पति है। सबसे पहले तो पता है ऐसा सवाल जब भी है तो आप लोग को शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ, ठीक है, ये नहीं कि पूरा ज़्यादा मैं ऐसा सवाल आएगा तो दो तरीके बताता हूँ, ठीक है। चलिए दो तरीके से ऐसा सवाल सोल्व करते हैं। पहला तरीका देखिए, जो भी है दिया गया है, जो पूछा गया है उसको उतार लीजिए डायरेक्ट। इसको मैं दो तरीके से बताऊंगा, जी प्रतिशत बी एट द रेट के, और इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं कोची बोलते हैं जी, एम्परसेंड, इसको एम्परसेंड बोलते हैं, ठीक है इंग्लिश में। फिर पी है और जी और जी है, फिर उसके बाद है हैश, फिर उसके बाद एस है, फिर प्रतिशत और फिर उसके बाद एम है। चलिए अब पूछा क्या जा रहा है कि एस पी से किस प्रकार संबंध है। एस पी से अगर से लगल रहेगा ना तो पिछला आदमी अगला को क्या कहेगा, यही आपको बताना है, माने पी एस को क्या कहेगा, ठीक है। तो प्रतिशत का मतलब कौन चीज है, देखिए तो यहाँ पर प्रतिशत है तो प्रतिशत का मतलब बोला जा रहा है कि बहन, ए बी की बहन, बी की बहन कौन है, ए। चलिए यहाँ प्रतिशत का मतलब हो गया बहन, बहन लिख लीजिए। फिर एट द रेट का मतलब कौन चीज बोल रहा है, एट द रेट का मतलब बोल रहा है कि ए बी की पति है, बी की पति, यहाँ पर पति हो जाएगा। फिर आगे कौन चीज हुआ है, देखिए यहाँ पर एपरसेंट है, ठीक है। एपरसेंट का मतलब कौन चीज है, यहाँ पर देखिए एपरसेंट का मतलब बोला जा रहा है इसमें कि ए बी की माता है, माता बोला जा रहा है तो माता लिख लीजिए। बहुत ही आसान है सवाल दोस्तों। फिर आगे कौन चीज बोल रहा है, और लगाया है ना तो इसको हटा दीजिए अभी। फिर इधर देखिए हैश है, तो हैश का मतलब क्या बोला जा रहा है, हैश का मतलब बोला जा रहा है कि ए बी की बेटी है, ए बी की बेटी है, तो यहाँ पर बेटी हो जाएगा। चलिए फिर आगे कोची बोल रहा है प्रतिशत है, देखिए तो प्रतिशत का मतलब कोची बोला जा रहा है, बहन, तो यहाँ पर बहन लिख लीजिए। चलिए जी हो गया। अब आइए सवाल पर, पी एस से किस प्रकार संबंधित है, यही ना पूछ रहा था कि एस पी से किस प्रकार संबंधित है, तो पी एस को क्या कहेगा, ये जो पी है कहना क्या पी, कलर चेंज करने दीजिएगा, ब्लू कलर ले लेते हैं। ये जो पी है कहना गया पी, ये पी जो है एस को क्या कहेगा, इसको जाके क्या कहेगा कि तुम कौची लगाओगी, चल लगाइएगा कुछ भी जो भी है। तो कैसे बनाइएगा, यहाँ पर तो और लगा दिया है, कैसे करिएगा, इधर पहले देखिए तो इन दोनों में मैच कौन हो रहा है, देखिए जी मैच हो रहा है और जी इसमें भी दिया गया, ठीक है, दोनों बगल जी जी दिया गया है। <coughs> तो यहाँ इसमें थोड़ा पढ़िए तो क्या बोल रहा है, एम की बहन एस, एम की बहन एस और मान लीजिए कि मेरी एम की बहन एस, मान लीजिए कि मेरी बहन एस और मेरी बहन की बेटी, अच्छा, और यहाँ पर बोल रहा था कोची, तो देखिएगा दोस्तों, चलिए बनाता हूँ जी। क्या बोल रहा था, देखिए यहाँ पर एम की बहन, एम की बहन एस, मान लीजिए कि मेरी बहन एस और मेरी बहन के बेटी जी है, तो जी जो है बेटी है किसका, एस और एम का, एस का बेटी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ ऊपर में एस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मान लीजिए कि एस रहेगा और एम रहेगा तभी तो होगा एस के बेटी जी, एस की बेटी जी तब तभी तो होगा। तो यहाँ पर लिख लीजिए क्या हो जाएगा, यहाँ पर बेटी, ठीक है, चल भी नहीं रहा जी, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटी, ठीक है।
थोड़ा मिटा लेते हैं बढ़िया से, चलिए लिखता हूँ फिर से। तो यहाँ एस और एम आ जाएगा, ठीक है, और एस के बेटी जी हो जाएगा, बेटी यहाँ पर लिख लीजिए, ये तो एस के बेटी जी हो गया। और इन लोग क्या था, ये प्रतिशत है ना, तो इन लोग थे बहन आपस में, ठीक है, तो इन लोग थे बहन, तो बहन हो गया, ठीक है, इन लोग बहन थे तो बहन लिख लिए। अब यहाँ पर क्या पूछ रहा था कि एस पी से किस किस प्रकार संबंधित है, ये पूछ रहा था ना, तो पी एस को क्या कहेगा, पी जो है एस को क्या कहेगा, यहाँ से शुरुआत हुई है तो यहाँ से पी से। तो अब देखिए पी के माता के, मान लीजिए कि मेरी माता के और मेरी माता के पति यानी हमारे पापा और हमारे पापा के बहन यानी हमारे फुआ और हमारे फुआ के कौन हो गए, माता ना हो गए, तो हमारे फुआ के माता हमको कौची लगेंगी, दादी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, दादी। ध्यान से पढ़िएगा, पी का माता देखिए मेरी माता के और हमारे माता के पी पति यानी हमारे पापा और हमारे पापा के बहन यानी हमारे फुआ और हमारे फुआ के मम्मी कौची लगेंगी, ये जो एस का बेटी जी था तो ये जी इनको मम्मी ना कहेगा, तो जी जो है एस को क्या कहेगा, मम्मी कहेगी, तो हमको क्या लगेगी एस, दादी, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, दादी होगा। ऑप्शन नंबर सी में है तो पाया है, रुकिएगा मिटाते हैं थोड़ा, ये देखिए, तो इसका दोस्तों क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, दादी हो जाएगा, ठीक है। ये रहा आपका छठा सवाल, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, बनाने की कोशिश करिएगा, सब प्रीवियस ईयर है, ठीक है। सवाल सवाल बोल रहा है छठा कि एक कागज को मोड़ने मोड़ने का क्रम और मुड़ मुड़े मुड़े हुए कागज को काट काटने का तरीका नीचे दर्शाया गया है। उस आकृति का चयन करें जो कागज को खोले जाने पर उसके खुल खुले रूप से सबसे अधिक अधिक मिलती जुलती है। मतलब इस सवाल के कहने का मतलब है दोस्तों, इस सवाल के कहने कहने का मतलब है कि जो भी यहाँ पर देखिए आकृति जो है, मतलब इसको सब सभी तरह से जैसे इधर से इधर मोड़ा गया, फिर ऐसा हो गया, ठीक है, ऐसा बचा तो ऐसा बचा, तो फिर उसके बाद इसको ऐसे मोड़ दिया गया और फिर उसके बाद आकृति ऐसा दे दिया गया, ठीक है। तो इसको मतलब खोलेंगे तो कैसा दिखाई देगा, यही तो सवाल पूछ रहा है, बहुत ही आसान है। तो इस आकृति को ध्यान से देखिएगा, इस आकृति में देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखिए स्क्वायर है, ठीक है, चार भुजा वाला स्क्वायर है, तो इसको जब इधर पलटिएगा दाईं तरफ तो कैसा हो जाएगा, एक और बन जाएगा, ठीक है। तो एक, एक और बन जाएगा, तो देखिए एक ई तो है ही है, देखिए बी ऑप्शन में, और एक और बन जाएगा तो ये देखिए इधर है। और देखिए ए ऑप्शन में चेक करिए तो ए ऑप्शन में इधर है, और इधर पलटेंगे तो देखिए त्रिभुज यहाँ बता रहा है, ट्राइंगल, तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। फिर और में चेक करिए तो देखिए डी ऑप्शन में, सी ऑप्शन को चेक करते हैं, सी ऑप्शन में देखिए यहाँ पर तो है, ठीक है, स्क्वायर है, और इनमें देखिए तो एक में देखिए सर्कल दिया है, एक में स्क्वायर दिया है, तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। बी और सी में कंफ्यूजन है, देखिएगा ध्यान से, हो जाएगा वो भी सही, मिलाइएगा ध्यान से। अच्छा ये जो त्रिभुज है, त्रिभुज यहाँ पर इसमें देखिएगा त्रिभुज जो है इसको पलटेंगे तो ये साइड आ जाएगा, तो ये साइड आ जाएगा, तो देखिए यहाँ पर है दिया गया है, इसको मैं सी ऑप्शन में भी देखिए दिया गया है, ठीक है। इसमें कौन सा नहीं है वो चेक करिएगा। अच्छा और जो ये आकृति दोस्तों दिया गया है, इधर अगर दर्पण मान लीजिए कि इधर अगर लगल रहेगा, इस अगर इस आकृति को ए साइड ऊपर के साइड पलटिएगा तो कैसा हो जाएगा, ये जो त्रिभुज है ना, त्रिभुज यहीं के यहीं रह जाएगा, ठीक है, यहाँ पर त्रिभुज यहीं के यहीं रह जाएगा, और जो स्क्वायर है ऊपर चला जाएगा, और एक रोम्बस दिया है यहाँ पर आ जाएगा ना। अच्छा हाँ, ये तो बाकी के मिल रहा है सी ऑप्शन में, सर्कल भी जो है ऊपर चल जाएगा, रोम्बस नहीं, इसमें गलत है, सी ऑप्शन गलत है, ठीक है। अच्छा ये तो यहाँ तो है ही है, लेकिन यहाँ पर देखिएगा इस आकृति में देखिएगा जब इसको पलटिएगा तो देखिए ऐसा आकृति बनेगा, थोड़ा ध्यान से आप लोग समझिएगा, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ फुल। इसको देखिए इस आकृति को पलटिएगा तो ऐसा हो जाएगा, होगा ना, ऐसे करके ऐसे पलटिएगा तो दाईं तरफ ऐसा हो जाएगा, और इन दोनों आकृति को धर के और ऊपर पलटिएगा तो कैसे हो जाएगा, <coughs> सर्कल जो है, सर्कल देखिए यहाँ पर गोला ऊपर में चला जाएगा, लेकिन इसमें जो गोला है यहाँ पर नहीं गया, त्रिभुज रह गया, तो सी ऑप्शन का क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, समझ लीजिएगा ध्यान से, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये रहा आपका सातवां सवाल, बनाइएगा कैसे कैसे बनेगा। <clears throat> देखिए यहाँ पे सात दिया है, सबसे पहले सात को क्या करे कि सत्रह आएगा, सत्रह को क्या करे कि अगला आएगा, अगला से फिर अगला क्या आएगा, अगला क्या आएगा, ऐसे करके आप लोग को बताना है, ठीक है। तो मतलब हम सात में क्या करें कि सत्रह आएगा, ठीक है। आप लोग वैसे अंतर करके भी बना सकते हैं, चाहे किसी अन्य संख्या से भी गुना कर कर बना सकते हैं, आगे बढ़ते क्रम भी कर सकते हैं वैसे। तो देखिए मैं बनाता हूँ, सात में क्या किया गया, अगर हम दोस्तों सात में अपना से गुना कर देंगे चार से तो कितना हो जाएगा, सच्चाऊ नहीं, चार से गुना नहीं करेंगे, ज़्यादा हो जाएगा।
तीन से करता हूँ तो सत्रह कितना होता है, सत्रह इक्कीस, और इक्कीस में क्या किया है, इक्कीस में चार माइनस कर दिया है कम, तो कितना हो गया आकर यहाँ पर हो गया सत्रह, ठीक है। उसी प्रकार इसको भी, भी, भी करते हैं, ठीक है, सत्रह में भी बनाइएगा, सत्रह में देखिए उसी प्रकार करते हैं, सात सत्रह में तीन से गुना कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, सत्रह तिया कितना होता है इक्यावन, ठीक है, इक्यावन होता है। तो इक्यावन में उसी प्रकार चार माइनस कम कर देंगे इक्यावन में, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा कितना यहाँ पर अगला सैंतालीस। ऑप्शन में भी देखिए यहाँ पर दिया गया है, बी ऑप्शन में अभी नहीं सही करेंगे, गलत भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया मान लीजिए कि सैंतालीस, ठीक है, यहाँ पर सैंतालीस हो गया तो सैंतालीस लिख लीजिए। फिर उसके बाद जो सैंतालीस है, सैंतालीस में उसी प्रकार गुना करते हैं, ठीक है, गुना करते हैं, आप लोग समझिएगा ध्यान से, तीन से उसी प्रकार गुना करते हैं, तो सैंतालीस में तीन से उसी प्रकार गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, सैंतालीस गुना तीन करेंगे तो सत्रह इक्कीस के एक हासिल दो, और चार तिहाई बारह और बारह दो चौदह, अच्छा एक सौ इकतालीस, और एक सौ इकतालीस जब आ गया तो चार यहाँ पर माइनस कम करना था ना, तो चार माइनस कम कर देंगे तो कितना हो जाएगा, चार माइनस कम कर देंगे तो हो जाएगा एक सौ सैंतीस, और जो कि देखिए यहाँ पर अगला दिया भी गया है, है ना, ये तो काम लॉजिक तो काम कर गया, कुछ नहीं करना है, सात में तीन से गुना करना है और घटा देना है चार, तो आया सत्रह, और सत्रह में तीन से उसी प्रकार गुना किए और चार घटा दिए तो आया सैंतालीस, और सैंतालीस में तीन से गुना किए और चार घटा दिए तो आया कितना एक सौ सैंतीस। तो उसी प्रकार अगला में भी करेंगे तो हो जाएगा, ठीक है। तो ये तरीका जो है दोस्तों काम कर गया, उसी वैसे कर देते हैं, ठीक है। तो एक सौ सैंतीस में तीन से फिर से गुना कर दीजिए तो अगला आ जाएगा कितना आपको, और चार घटाइएगा तो कितना हो जाएगा आपका चार सौ सात, ठीक है। कर लीजिए, मैं चलिए बनाइए ही देता हूँ। सैंतीस गुना तीन, सत्रह इक्कीस के एक हासिल दो, तेरह तीन छब्बीस, तेरह तिया उनचालीस, और उनचालीस और दो कितना होता है इकतालीस, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, चार माइनस कम करना है, तो चार माइनस देखिए उसी प्रकार कर देंगे तो हो जाएगा कितना, चार माइनस कम करिए तो हो जाएगा कितना चार सौ सात, चार सौ सात जो कि देखिए यहाँ पर दिया गया है, ये तो बन गया भाई सैंतालीस, ऑप्शन इसका बी सही होने वाला है। चार सौ सात में फिर से तीन से गुना करिए और चार घटा दीजिए तो आ जाएगा आपका कितना बारह सौ सत्रह, कर लीजिए। चलिए मैं बनाइए देता हूँ। चार सौ सात में तीन से गुना करना है उसी प्रकार कितना हो जाएगा चार सौ सात गुना तीन, सत्रह इक्कीस के एक हासिल दो, डायरेक्ट कर देता हूँ, चार तीन बारह, एक सौ बीस हो गया, और इला दो तो यहाँ उतर जाएगा ना, जीरो हटा लीजिए, दो हो जाएगा यहाँ, तो कितना आया बारह सौ इक्कीस। और बारह सौ इक्कीस में उसी प्रकार चार माइनस कम कर देना है तो हो जाएगा कितना, चलिए मैं चार माइनस कम कर देता हूँ तो हो गया कितना बारह सौ सत्रह। और जो कि अगला देखिए बारह सौ सत्रह दिया गया है दोस्तों, तो ये तरीका काम कर गया, ठीक है। इसका राइट आंसर कौन हो जाएगा, पिंक कलर ले लेते हैं, थोड़ा मिटा देते हैं। देखिए इसका बी हो जाएगा राइट आंसर सैतालीस। यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह के पास कौन सा संख्या भरा जाएगा, सैतालीस। ये रहा दोस्तों आपका अगला सवाल, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कोष्टक में बंद है, इन्हें मतलब हम क्या करें कि मतलब न बीस और दस को हम क्या करें कि नब्बे आएगा। कभी भी ऐसा सवाल आए छोटी संख्या को मतलब क्या करें कि बड़ी संख्या आएगा, ऐसे आप लोग को सोचना है। इसमें भी वही तरीका लगाना, पच्चीस और दस को क्या करेंगे एक सौ पैंतीस आएगा, और ऑप्शन में जो भी होगा वो सही कर लीजिएगा। आप लोग वीडियो को रोककर बनाने की कोशिश करिएगा। चलिए मैं बताता हूँ कितना कितना संख्या है। अच्छा बीस नब्बे और कितना है दस। तो हम क्या करें, अगर दोस्तों हम दस को बीस में घटा लेंगे तो कितना हो जाएगा दस। अगर ये जो दस दिया है इसको हम जाके बीस में दस हटा लेंगे तो कितना बच जाएगा, दस बचेगा। और दस से अपना से खुद से अगर गुना करेंगे कितना से, नौ से कर देता हूँ चलिए, तो दस नवाई कितना हो जाएगा नब्बे, और नब्बे देखिए यहाँ पर दिया गया है। उसी तरीका इसमें भी लगाते हैं, कुछ नहीं करना है दोस्तों। पच्चीस में दस घटाना है, ये वाला दस हुआ तो दस घटा लेंगे तो बचा पंद्रह, और पंद्रह में उसी प्रकार नौ से गुना किया था तो इसमें भी कर लीजिए तो कितना हो जाएगा, करिए तो गुना पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस होता है, ठीक है। नौ पच्चीस पैंतालीस के पाँच हासिल चार, नौ नौ चार तेरह हो गया ना एक सौ पैंतीस। एक सौ पैंतीस देखिए यहाँ पर दिया गया है, तो उसी तरीका जो भी ऑप्शन में होगा इसी तरीके से बनेगा, ठीक है। चेक कर लीजिए आप, बहुत ही आसान है। कौन सा होगा इसका चेक करना होगा, टाइम लग जाएगा। चलिए मैं बनाइए देता हूँ, कैसे करूँ, इधर मिटा देता हूँ, ठीक है दोस्तों थोड़ा। चलिए सबसे पहले ए ऑप्शन को चेक करते हैं। ए ऑप्शन में क्या है, बाईस और सात है, बाईस और सात को घटाना है, बाईस बटा सात, सात को घटा लेना है बाईस में तो कितना बचेगा पंद्रह ना, पाँच दो सात, सॉरी सॉरी पंद्रह ही बचेगा, पगला जाता है कभी कभी दिमाग। तो पंद्रह में उसी प्रकार नौ से गुना किया था तो नौ से करिए तो तो पंद्रह नौ कितना होता है एक सौ पैंतीस न होता है, ये तो गलत है भाई, पहला ऑप्शन गलत है।
आना चाहिए था डेढ़ सौ तो आया एक सौ पैंतीस। बी ऑप्शन को चेक करते हैं। चलिए जी, उन्नीस में घटाना है कितना, ये वाला पीछे वाला पंद्रह के, तो पंद्रह जगह उन्नीस में तो कितना बचेगा, पाँच और नौ, चार बचेगा। और चार में उसी प्रकार नौ से गुना करिए तो, तो नौ चौके छत्तीस, छत्तीस है का? नहीं भाई, ये तो अस्सी है, अस्सी दिया गया है, ये भी क्या है, बी ऑप्शन गलत है। सी ऑप्शन को चेक करते हैं, अठारह और दस है ना, तो अठारह को दस घटा लीजिए, कितना बचेगा, आठ बचेगा। अठारह में से दस जाएगा तो आठ बचेगा। और उसी प्रकार नौ से गुना कर देना है तो कितना हो जाएगा, नौ अठे बहत्तर, और बहत्तर यहाँ पर दिया गया है, तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही सही हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर सी। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आया होगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।